फ्रेंड्स, आज के कंसेप्ट इन टू मिनट्स वाले सेशन में मैं आपके लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट और रोचक कंसेप्ट लेकर आया हूँ। जी हाँ, बिल्कुल सही, जैसा कि आप देख रहे हैं constrained motion का कंसेप्ट, जो कि अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में बच्चों को बहुत परेशान करता है। यहाँ पर एक सीधा सा स्पष्ट सा सवाल मैं आपसे पूछने जा रहा हूँ कि अगर ये ब्लॉक 10 सेंटीमीटर, बी ब्लॉक अगर 10 सेंटीमीटर नीचे आता है तो ए ब्लॉक कितना सेंटीमीटर ऊपर जाएगा? दिमाग की नसों पे जोर डालिए और ध्यान से सोचकर फटाफट से बताइए कि कैसे बताएंगे। अगर ये 10 सेंटीमीटर नीचे गया बी ब्लॉक, तो ए ब्लॉक कितना ऊपर जाएगा? सोच सकते हैं? चलिए अब मैं बताता हूं, ध्यान से देखिए कि ऐसे क्वेश्चन हम कैसे करते हैं। देखिए बच्चों, मान लिया जाए कि ये वाली जो पुली है ये एक्स अमाउंट ऊपर चली गई, हम इस पुली को यहाँ बना देते हैं। तो अगर ये पुली एक्स अमाउंट ऊपर चली गई तो इधर से एक्स और इधर से एक्स, दोनों तरफ से एक्स और एक्स अमाउंट की रस्सी फ्री हो जाएगी, क्योंकि ये पुली तो यहाँ पहुँच जाएगी। तो वो जो टू एक्स अमाउंट की रस्सी इधर और इधर दोनों तरफ से फ्री हुई, वो गई कहाँ? जी हाँ, बिल्कुल सही, वो बी ब्लॉक को मिली। यानी कि अगर ये ए ब्लॉक एक्स अमाउंट ऊपर जाएगा तो बी ब्लॉक टू एक्स अमाउंट नीचे आएगा। बिल्कुल सही, पुली के सवालों को इसी तरीके से किया जाता है। तो फिर आपने अगर कहा कि बी अगर 10 सेंटीमीटर नीचे गया तो ऑब्वियसली ये ब्लॉक उसका आधा 5 सेंटीमीटर ऊपर जाएगा। मित्रों समझ में आया? होपफुली कि ये 2 मिनट का सेशन तो था, पर इस 2 मिनट से आपने सीखा बहुत गहन कंसेप्ट है। यही रिलेशन वेलोसिटी और एक्सेलरेशन में भी फॉलो होगा। ठीक है मित्रों, तो आज के लिए धन्यवाद। फिर मिलेंगे नए सेशन में एक नए कंसेप्ट के साथ। Thank you.